ओम शांति। आज 16 जुलाई 2023। आज की अव्यक्त मुरली से हमें गुण सीखने मिलता है रिगार्ड देना। रिगार्ड देना अर्थात सम्मान करना, रिस्पेक्ट करना। इस गुण को धारण करने के लिए एक विशेष अभ्यास की बहुत ज़रूरत है और वो है बालक सो मालिक, मालिक सो बालक। ना, मालिक बनकर के अपनी राय देना और बालक बनकर के स्वीकार करना। ये अभ्यास हमारा जितना अच्छा है, हम उतना ही रिगार्ड देने के इस गुण को अभ्यास में ला सकते हैं। दूसरों के विचारों को रिगार्ड देना, जितना हम अपने विचारों को रिगार्ड देते हैं उतना ही दूसरे के विचारों को भी रिगार्ड देना है, रिस्पेक्ट करना है। दूसरे के विचारों को काटना नहीं। अगर हम काटते हैं दूसरों के विचार को तो उनके अंदर भी फोर्स पैदा होता है और ये जैसे कि हम उनके विचारों का डिसरिगार्ड करते हैं। तो जितना हम अपने विचारों को रिगार्ड देते हैं, ऐसे ही दूसरे के विचार को हम रिगार्ड दें और ऐसा करते हैं, ये दूसरों को रिगार्ड देते हैं तो नेचुरली जब हम दूसरों को रिगार्ड देते हैं, कोई बात ठीक नहीं है तो उनके लिए समझानी देना अलग बात है। समझानी देना, विचार को समझना और फिर उसको एक्सप्लेन करना और समझाना, ये अलग चीज़ है। लेकिन एकदम से कट नहीं करना है। किसी के भी विचार को एकदम से कट करना या ठुकराना, ये जैसे अपने आप को ही ठुकराना है। तो रिगार्ड देना जितना हम करते हैं उतना हम रिगार्ड प्राप्त भी करते हैं। जैसे बच्चे होते हैं घर के अंदर, वो बच्चे माँ-बाप से कॉपी करते हैं। माँ-बाप उनको कुछ सिखाते नहीं हैं, लेकिन बच्चे ऑटोमेटिकली उनके कॉपी करने के संस्कार होते हैं। तो जैसा माँ-बाप करते हैं उनको देखकर बच्चे सीखते हैं। तो ऐसे ही ना ये अलौकिक जन्म है हमारा। हम जो करते हैं हमें देखकर हमारे आसपास के लोग भी सीखते हैं। अगर हम दूसरों को डिसरिगार्ड करते हैं, दूसरे के विचारों को ठुकराते हैं, तो जैसे कि ये एक उनके अंदर भी डिसरिगार्ड का बीज पड़ जाता है और वो भी ना आगे चलकर दूसरों के विचारों को डिसरिगार्ड करते हैं। तो ऐसा बीज नहीं बोना है ना, क्योंकि हम जो कर रहे हैं हमें देखकर वो सीख रहे हैं। बाबा ने एक बहुत अच्छा एक मुरली में एग्जाम्पल दिया है कि जैसे चूहा होता है वो फूंक मारता है और फिर काटता है, तो इसी तरह से ना, वो काटने के बाद जो ठंडी ठंडी फूक होती है उससे वो काटने का दर्द महसूस नहीं करता है। इसी तरह से ना किसी की कोई बात ठीक नहीं है तो उसको समझानी देनी है, लेकिन रिगार्ड देकर प्यार से समझानी देनी है ना, एकदम से कट नहीं करना है। जब ऐसा करेंगे, प्यार से रिगार्ड देकर के उसको समझाएंगे तो उसको कट किया हुआ महसूस नहीं होगा, लेकिन श्रीमत मिल रही है, डायरेक्शन मिल रहा है, ऐसा महसूस करेंगे और प्यार से उस बात को स्वीकार कर परिवर्तन करेंगे। तो रिगार्ड देना, रिगार्ड लेना है। तो आज सारा दिन में इस गुण का विशेष प्रयोग करें और इसके बल लें। आज के दिवस की यही शुभकामना। ओम शांति।